नमस्कार, hindi dictation यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। रेडी हो जाइए फाइव सेकंड्स में जनसत्ता समाचार पत्र से sampadkeeya dictation लिखने के लिए। अर्थव्यवस्था के लिए यह अच्छा संकेत है कि देश का व्यापार घाटा काफ़ी कम हो गया है। व्यापार घाटा उस अंतर को कहते हैं जो आयात और निर्यात के बीच होता है। जब कोई देश आयात अधिक और निर्यात कम करता है तो उसका व्यापार घाटा अधिक होता है। अच्छी अर्थव्यवस्था के लिए आयात और निर्यात में संतुलन जरूरी माना जाता है। इस दृष्टि से पिछले कुछ वर्षों में भारत का व्यापार घाटा काफ़ी बढ़ गया था, इसलिए इसे पाटने पर गंभीरता से विचार किया जा रहा था। अब व्यापार घाटा घटकर सत्रह दशमलव चार तीन अरब डॉलर तक पहुंच गया है। विशेषज्ञों का कहना है कि अगले कुछ महीनों में इस व्यापार घाटे में कमी या बढ़ोतरी आयात संबंधी जरूरतों पर निर्भर करेगी। दरअसल फिलहाल व्यापार घाटे में आई कमी की वजह आयात में की गई कमी है। हालांकि अच्छी स्थिति यह मानी जाती है कि देश का निर्यात बढ़ाया जाए, मगर आयात के साथ-साथ निर्यात में भी कमी आई है, बल्कि निर्यात में कमी की दर आयात से अधिक है। आयात में आठ दशमलव दो फीसद की कमी आई है तो निर्यात में आठ दशमलव आठ फीसद की। इस लिहाज से इसे बहुत सुखद स्थिति नहीं माना जा सकता। दरअसल सरकार ने व्यापार घाटा पाटने के लिए रणनीति बनाई कि अनावश्यक आयात पर अंकुश लगाया जाए। जिन वस्तुओं का अपने देश में पर्याप्त उत्पादन होता है उन्हें बाहर से मंगाने पर रोक लगाई जाए। यही आत्मनिर्भर भारत का उद्घोष भी है। इस लिहाज से आयात किए जाने वाले तीस प्रमुख उत्पादों में से सोलह के आयात में कमी आई है।
उनमें सोना, उर्वरक, कच्चा तेल, वनस्पति तेल, रसायन, मोती, मशीनरी तथा इलेक्ट्रॉनिक वस्तुओं के आयात में कमी आई है, मगर कोयला, प्लास्टिक की वस्तुओं, लोहा, इस्पात तथा परिवहन उपकरणों का आयात बढ़ा है। मगर इनमें से कितनी वस्तुओं के मामले में लंबे समय तक आत्मनिर्भर रहा जा सकता है, देखने की बात है। निर्यात घटने के पीछे कारण बताया जा रहा है कि चूँकि दुनिया भर में वस्तुओं की मांग घट रही है, इसलिए स्वाभाविक रूप से निर्यात भी घटा है। मगर हमारे यहाँ निर्यात के संतोषजनक स्तर पर न पहुँच पाने को लेकर चिंता वैश्विक अर्थव्यवस्था के लड़खड़ाने से पहले से की जा रही है। फिर जिन स्थितियों का हवाला दिया जा रहा है, उनके जल्दी सुधरने की कोई सूरत भी नज़र नहीं आती। इसलिए व्यापार घाटे के रुख में कितना स्थायित्व रह पाएगा, दावा नहीं किया जा सकता। आज के दौर में कोई भी देश पूरी तरह आत्मनिर्भर नहीं हो सकता। उसे दूसरे देशों से कुछ न कुछ चीज़ें आयात करनी ही पड़ती हैं। खासकर विकासशील देशों को कुछ अधिक ही आयात पर निर्भर रहना पड़ता है। ऐसे में रसायनों, कच्चे तेल, वनस्पति तेल, इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों आदि के मामले में भारत लंबे समय तक आयात पर अंकुश नहीं लगा सकता। दवा निर्माण और इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों आदि के मामले में वह दूसरे देशों पर निर्भर है। इसके बरक्स वह जिन वस्तुओं का उत्पादन अधिक और गुणवत्तापूर्ण करता है, उनका बाजार उसे तलाशना होगा। कोयला, लोहा और इस्पात के मामले में वह उत्पादन बढ़ाने पर जोर दे सकता है, मगर इनका आयात बढ़ रहा है। निर्यात बढ़ाने के लिए दुनिया में जिस तरह नए बाजार तलाशने और अपनी जगह बढ़ाने के लिए रणनीति बनाने की ज़रूरत होती है, वह शायद नहीं हो पा रहा, जिसकी वजह से निर्यात नहीं बढ़ पा रहा। अगर निर्यात बढ़ेगा तभी व्यापार घाटे में स्थायी कमी का वातावरण बनेगा।
मैं उम्मीद करता हूँ डिक्टेशन आपने बहुत अच्छा लिखा होगा। ठीक, कुछ वर्ड्स आपको नए लगे होंगे, उनको आप देखिए, उनके आउटलाइंस बनाइए, उनको नोट डाउन कर लीजिए आउटलाइंस को, और उनकी प्रैक्टिस खूब कीजिए। ठीक, जैसे कोयला, लोहा, इस्पात, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, आयात और निर्यात, आयात निर्यात, ठीक, इस टाइप के वर्ड्स जो है, आत्मनिर्भर, आत्मनिर्भर भारत, भारत, संतोषजनक, ठीक, और कुछ वर्ड्स हैं जैसे फीसद, फीसदी, प्रतिशत, इस तरह के वर्ड्स पे आपकी कमांड अच्छी होनी चाहिए, क्या बोला जा रहा है और क्या लिख रहे हैं। ठीक, अरब डॉलर और ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स थे। मैं उम्मीद करता हूँ डिक्टेशन आपने बहुत अच्छा लिखा होगा। जिन लोगों का छूट गया थोड़ा बहुत या जिनको लिखने में दिक्कत आ रही है, उनसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि यदि वे जल्दी से इस स्पीड को कवर करना चाहते हैं तो इस डिक्टेशन को दो से तीन बार या चार बार लिखने का प्रयास करें। जब तक पूरी तरह से परिपक्व न हो जाए एक डिक्टेशन में, तब तक दूसरी डिक्टेशन पे जाने का आपको ज़्यादा लाभ नहीं मिलेगा। ठीक, लाभ तो मिलेगा लेकिन ज़्यादा नहीं मिलेगा, यह बात तय है। ठीक, मैं उम्मीद करता हूँ चैनल पे यदि आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक करेंगे, फ्रेंड्स के साथ शेयर करना चाहें अवश्य करें। That's all, thank you.